गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आइए बात करते हैं इस वाले क्वेश्चन के बारे में। क्या मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर सकता हूँ? फर्स्ट वाले को यस वन। क्या मैं लास्ट वाले दोनों को मल्टीप्लाई कर सकता हूँ? यस ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव। क्या मैं इन दोनों को प्लस कर दूं? यस, वन प्लस का ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सिक्स। तो same first first one, seven seven forty nine. अब मुझे मल्टीप्लाई नहीं करना, अब मुझे प्लस करना है, तो फिफ्टी बनेगा। तो इसका मतलब वन इंटू वन वन होगा, फोर इंटू फोर सिक्सटीन होगा, और इन दोनों को जब मैं ऐड करूंगा तो मेरे पास सेवनटीन आएगा। आपके पास कोई और लॉजिक है, आपके पास कोई और आंसर है, तो अपना आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। आपका दिन शुभ हो। Thank you so much.